हेलो नमस्ते जय जोहर दोस्तों स्वागत करता हूँ आप सभी का एक बार फिर से मेरे योटूब चानल एमजी ब्लॉक्स पर आज हम जा रहे हैं राजिम जिसे शत्तिस गड़ का प्रयाग के नाम से भी जाना जाता है और सावन के महिने में यहां भीड़ भी बहुत रहती है तो दोस्तों अभी तक आप लोगों ने मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाईए और जल्दी सच मेरे चानल को सब्सक्राइब कर लीजिए साथी साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि मेरे आने वाले वीडियो के आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे त और जिस रास्ते में हम चर रहे हैं सीधे वह हमें लेके जाएगे कुलेस और महादेव की और तो चलिए वीडियो में मेरे साथ बने रहे वीडियो के आखरी तक तो ये सिधा आप देख रहे हैं जाती ही आसरहम के ओर हमें लेप्ट साइड मुड़ना है और लेप्ट साइड से मुड़कर हमको सिधा ही चले जाना है अभी वारिस कम आउसर में तो देख सकते हो आप गड़े हो गए हो और आप पानी भारा हुआ है तो यहां पर थोछ देख सकते हैं वहां पे कोने पे कुलेस्वर महादेव जी का मंदीर इस्तापित है तो पहले कुलेस्वर महादेव का दर्सन कर लेते हैं यहां पर देख सकते हो बाइक रखने का जगह है तो यहीं पर हम बाइक को रखेंगे और देख सकते हो आप इस्टाल पुजा समगरी करिस्टाल यहां पर लगा हुआ है इधार साइड में भी नारियल वगर जो भी सब आपको यहीं से मिल जाएगा यहां से आप खरिद सकते हैं और उपर देख सकते हैं यह उपर और उपर जैसे चड़ेंगे तो जो मुर्ती है उसके पीछे साइट और सिवलिंग नंदीश्वार महाराज जी स्थापित किया गया है मंदीर का यह पिछला भाग है पिछला भाग है देख सकते हो पिछे इस तरीके से यह दिखते हैं यहां से लक्ष्मन जूला चालू होते हैं और यह इधर से लेश्मन जूला से भी चड़के आप डारेट कुलेसर महादेव आ सकते हैं यह बारिस के समय के लिए है यह देखिए गेट बना हुआ है ओम नमसिवाई का यह है श्री साक्षी गोपाल जी का मूर्ती है यहां पर बगवान जी यहां पर इस्थापित किया गया है और यहां पर नंदीस्वार महाराज जी इस्थापित किया गया है पीपल पत्ताना तोड़े आप इंस्ट्रक्शन दिया गया है तो चेलिए मैं आपको मंदीर से अंदर प तो देख सकते हो गाइस यहां से पूरा नदी है इसमें पूरा पानी भरा रहता है और ऐसा माना झाता है यासा कहा है कि इतना भी स्नदी में पानी आ जाए यह जो क्लेश्वर महादेव का मंदिर है यह कभी नहीं डूपता है और यातियों के सुधा के लिए देखूए लक्षबन जुला बनाया गया है इस लक्षबन जुला को पार करके उस पर राजी लोचन का मंदिर जाया जाता है और यहां पर देख सकते हैं मैं चढ़ के आपको दिखा दे रहा हूं मलब हम लोग भी इसमें लक्ष्मांजुला पर चढ़ रहे हैं और यहां पर देखेए श्रग सा लिखा ओक जुत रखक उतार के जाना है तो देखिए यहां से चड़ सकते हों इधर से चड़के भी लक्ष्माद्युला में डाइरेक चड़ सकते हैं और ऊस तरफ मिलें छीजिजी का मंधिर तो चलिए मैं आपको धिरे-धिरे इस लक्षमन जूला के साहरे लेकर चलता हूं राजी लोचन मंदिर के पास तो देखे हैं हम लोग पहुँच चुगे राजी लोचन मंदिर में और देख सकते हो कितना यहां पे बहुत सारा मंदिर दिखाई आपको दे रहा होगा इह जो सामने आपको दिखर होगा स्री राजियलोचन मंदीर वहीं पर हम जाएंगे और यह पर मंदिर के आसे सब प्रांगन है साप सुथरा बहुत ही अच्छा दिखाई दे रहा है यह दिखिए головूचन मंदीर वहीं पर सरद्धालू लोग भी हाँ पर बहुत सारे संख्या में आ जाये हुए हैं तो चलिए यहीं पर हम चप्पल वगरा छोड़कर उपर के और चड़ते हैं कर दो चलिए और चलिए बहुत सारे संख्या हैं